Welcome to KFO Studies तो आज हम पढ़ने वाले हैं Class 9 का Unit 2 जो की है Paronormals तो आज हम पढ़ने वाले हैं Exercise 2.5 का Question No. 15 चलिए शुरू करते हैं Give possible expressions for length and breadth of each of the following rectangles in which their areas are given अब यहाँ पर area given है rectangle का और हमें possible length और breadth का expression मालूम करना है कि क्या होगा तो area यहाँ दिया है 25a square minus 35a plus 12 तो देखो area rectangle का क्या होता है length into breadth तो मतलब इस expression को मुझे इस तरह factorize करना है कि दो factor आजाएं जिन मेंसे एक length होगी और एक breadth होगी अब देखो इसे हम factorize कर सकते हैं by using middle term split method तो यह beach वारी term हमें split करनी है कुछ इस तरह से कि जो beach की splitted दो values है उनको add or subtract करके तो यही है beach की term minus 35a पर उनका जो product हो वो क्या है वो है 25 और यह जो पहली दो term है 25a square और यह 12 इनका product इस तरह ही करेंगे पतलब add or subtract करके क्या आना चाहिए minus 35a है और multiply करने के बाद आना चाहिए 25a square और 12 का product तो अब देखो क्या करेंगे हम कैसे करेंगे यह जो 25a square और 12 है इनका product आएगा उसका factor निकालो अब मैं a square को अभी यहाँ पर ऐसे ही रहने दूँगी आप क्या करो सिर्फ यह number लो 25 और 12 है ना इनके factor बनाओ है ना इनके factor बनाओ देखो क्या होगा 25 के factor 5 इंटू 5 12 क्या होता है 4 इंटू 3 है ना तो यह क्या हो गया इनका product है इनका product जो भी होगा उसके factor यही हो गए यह ज़्यादा असान method है factor निकालने का कि आप क्या करो 25 के factor लिग दो 12 के factor लिग दो और बीच में multiply का sign लगा दीजे वरना आपको क्या करना पड़ेगा मैंने कहा product करने के बाद इनका क्या आना चाहिए इन दोनों को multiply करके आना चाहिए है तो इन दोनों को आप पहले multiply करोगे फिर जो number आएगा उसका factor निकालोगे वो बहुत लंबा process हो जाता है तो वो करने से अच्छा क्या करो इन दोनों के आप अलग-अलग factor निकालो और multiply कर लो अब देखो इसे और अगर आप simplify करो 4 को आप 2 into 2 लिख सकते हो और 3 इस तरह से आगए अब देखो इन ही factor को आप कुछ इस तरह rearrange करो कि 35 आए कुछ इस तरह से rearrange करो तो देखो अगर मैंने यहाँ एक 5 ले लिया और इसे pair कर ले दें चलो 3 के साथ क्या आ रहा है 15 और बाकी क्या terms है बाकी जो बची 5 into 2 10 10 into 2 20 बिल्कुल अब यहाँ यह देखो 15 और 20 को अगर मैं add कर रही हूँ क्या आएगा 15 और 20 को add करने पर आ रहा है 35 हाँ ना तो यह हम consider कर सकते हैं factor क्या करेंगे अब देखो मैंने कहा कि इन दोनों को इन दोनों का product करके क्या आना चाहिए यह आना चाहिए 25 और 12 तो वो तो आ रहा है अब इन दोनों को add या subtract करके मैंने क्या कहा मैंने कहा था minus 35 यह आना चाहिए अब यहाँ आ रहा है plus का 35 हाँ प्लस का आ रहा है इन दोनों का product यही आ रहा है और इनको जोड़कर अब देखो क्या आएगा इनको जोड़कर minus 35 आएगा है ना तो problem क्या हो गई यहां हल हो गई आपने दोनों negative के terms ले लिए अब देखो यहां आपके लिख सकते हो 25a square तो ऐसे ही रहेगा minus 35a की जगह आपके लिख लो minus 15 है minus 20 है लिख सकते हो आप है ना और plus 12 भी as it is आएगा अब यह जो starting की दो terms है इन में जो चीज़े common आ रही हैं वो लिखो अब यह देखो 5a यहां common आएगा है ना अब अगर 25a square में 25a square में से अगर आपने 5a common ले लिया तो और क्या बचेगा 5a ही बचेगा एक बढ़ देखो मैं आपको करके बता देती हूं 25a square 25 क्या होता है 5 into 5 है ना और a square मतलब a into a अगर 5 और a मैंने common निकाल लिया क्या बचा एक 5 और एक a यही बचा तो 5a ही हां लिख दिया इसी तरह से minus 15a में अगर मैंने 5a common निकाल लिया तो negative बचा और 3 बचेगा है ना अब देखो बाकी के यह जो दो time है इन में से जो common आ रहा है वो निकाल लो तो यहाँ पर minus 4 common आ रहा है है ना इस में से अगर minus 4 निकालेंगे तो क्या बचेगा plus का 5a और अगर मैंने 12 में से minus 4 बाहर निकाला तो minus का 3 बचेगा है ना sign का बहुत ध्यान रखना है अब देखो 5a minus 3 5a minus 3 यह जो factor है दोनों जगा common है तो इसे common निकाल लो यहाँ बच जाएगा 5a यहाँ बचेगा minus 4 है ना तो 5a minus 4 का दूसरा factor बन गया अब यह दो factors यहाँ बन चुके हैं इन में से कोई कोई भी दूसरी breath है तो आप last में यह लिख लो यहाँ पर कि जो possible length और breath है वो क्या हो सकती है जो वो हो सकती है 5a minus 3 और 5a minus 4 कोई भी एक इसमें से length हो सकती है और कोई भी एक इसमें से breath हो सकती है next यहाँ पर area जो दिया है 35y square plus 13y minus 12 अब यहाँ पर भी क्या करना है यह जो area है यह again rectangle का है तो ln 2b के बराबर है तो यहाँ पर भी हमें 2 factor निकालने हैं such that multiply करने पर जो middle term को आप split करोगे उनकी जो number है उन्हें multiply करने पर तो क्या आना चाहिए multiply करने पर 35y square multiplied by minus 12 जो भी answer आता है उसके बराबर होना चाहिए और add या subtract करके क्या आना चाहिए 13 अना चाहिए 13y के बराबर आप क्या करो फिर से आप सिर्फ number ले लो and number के factor निकालो 35 और 12 के आप factor निकालो तो देखो फिर से जादा आसान क्या है 35 325 को आप क्या लिखो आप इसे लिखो 75 होता है है और 12 क्या होता है 43 सब को multiply करके लिखा हुआ है मैंने तो इससे फैक्टर आ जाएंगे 35 इंटु 12 जो भी नंबर आता उसके फैक्टर आ जाएंगे अब देखो 7 इंटु 5 इंटु 4 को 2 इंटु 2 लिख लिया और इंटु 3 अब यहाँ पर देखो हमें कुछ ऐसे नंबर चाहिए जिन्हें एडिया सब्ट्राक करके 13 आए है ना देखो क्या करेंगे अब हम यहाँ देखिए अगर मैंने एक नंबर ले लिया यहाँ पर माल लिजे मैंने ले लिया एक 7 ले लिया पेर करते हैं इसे चलो इसे पेर करते हैं 2 के साथ क्या आ रहा है 7 टू जा 14 अब बचा क्या 3 2 और 5 इन्हें अगर मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्या आ रहा है इन्हें मल लेंगे अब देखो मैंने क्या किया आप 7 लिया 7 को एक और टू ले ले लेते हैं चलो टू इंटू टू मतलब सेवन फोर ट्वेंटी एट यह एक ले लिया नंबर और फाइव थ्री जा क्या 15 एक नंबर ले लिया 15 है ना तो अब देखो अगर मैंने अब हाँ देखो इना सब्ट्रैक किया 28 माइनस 15 क्या होता है 13 ही होता है यह जो लिया अब देखो यही आप यहां लिख लोगे 13 को आपने लिख लिया 28y-15y है ना तो अब आप क्या देख सकते हो यह यह जो स्टार्टिंग के दो नंबर है इन में से अब आप कुछ common ले लो उसके बाद यह जो next दो नंबर है इन में से आप कुछ common ले लो जो भी common आ रहा है 35y स्क्वेर और 28y में क्या common है दोनों में आप देख सकते हो 7y common है मैंने common ले लिया अब अगर 35y स्क्वेर में से 35y स्क्वेर के एक बर फैक्टर निकालो क्या होंगे 7 इंटू 5 इंटू y इंटू y अगर 7 और y यहां से चले गए मतलब मैंने common निकाल लिया तो 5y बचा यह यहां लिख लिया इसे रहा 28y में से अगर 28y क्या होता है 7 इंटू 4 इंटू y इसमें से अगर 7y common आ गया तो क्या बचा 4 बचा प्लस का तो यहां लिखा हुआ है नेक्स देखो मैनस 15y में से मैनस 15y और मैनस 12 में मैनस 3 common आ रहा है मैनस 3 अगर common आया तो यहां पर 5y बच गया प्लस का और 12 मैं से मैनस 3 बहार अगर आ गया तो प्लस का 4 बचेगा अब 5y प्लस 4 दोनों में common है इसे आप as a whole बहार common निकाल लीजे है ना तो बचा क्या यह 7y है यह 7y और यह मैनस 3 यह बचा तो 7y मैनस 3 एक और factor यहां बन गया तो बस आप अब end में क्या लिख लो यहां आप देख रहे हो कि दो factors यहां आपको मिल गए है है ना तो length और breath इन में सही है ना तो last की आप यही line लिख दीजे पॉसिबल length and breath are 5y-4 and 7y-3 units है ना इस तरह आप यहां लिख सकते हैं तो thank you for watching आज की class के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे like करें इसे share करें और हमारे चैनल को subscribe करें and hit the bell icon जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो उसका notification आप तक सबसे पहले पहुँचें थैंक यू आप अपने doubts, suggestions और आपको जिस भी topic पर वीडियो चाहिए हमें comment करके बताएं